Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बिना दूध का इस्तेमाल किए एकदम रसीला सूजी का हलवा किस तरह से बनाना है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक हैवी बॉटम की कढ़ाई में आधा कप देसी घी गरम करने के लिए रखेंगे। घी जब गर्म हो जाए तब हम इसमें एक कप सूजी डालेंगे। अब इसे धीमी आंच पर अच्छी तरह से भून लेना है। सूजी का हलवा बनाने के लिए हमेशा जो बड़े दाने वाली सूजी आती है वही यूज़ करें, उसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा होता है। तो सूजी को हमें इस तरह से लगातार चलाते जाना है। अब दूसरी एक फ्राई पैन ले ले और उसमें एक से दो चम्मच जितना घी गरम करने के लिए रखें। घी जब गर्म हो जाए तब उसमें आधा कप मिक्स ड्राई फ्रूट डालें। यहाँ पर मैंने काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश का इस्तेमाल किया है। ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी आप पसंद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और कोई ड्राई फ्रूट स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। इसे हमें धीमी आंच पर थोड़ा भून लेना है। जब ड्राई फ्रूट इस तरह से भून जाए तब हम गैस बंद करके इसे साइड में रख देंगे। सूजी भी तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं इस तरह से भून गया है। इस टाइम पर हम इसमें एक चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन डालने से हलवे का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, तो आप जरूर ट्राई करें। इसी तरह से हम इसे अराउंड पाँच से छः मिनट तक भूनेंगे और साथ ही में हम दूसरे बर्तन में दो कप जितना पानी गर्म करने के लिए रखेंगे। तो जितना सूजी लिया है उससे डबल क्वांटिटी का पानी लेना है। जैसे जैसे सूजी भुनता जाएगा इस तरह से ये फूलता जाएगा और इसी के साथ इसका कलर भी चेंज होता जाता है। अराउंड सात से आठ मिनट के बाद इस तरह से सूजी भुन गया है। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, इसी के साथ इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगेगी। तो इसी तरह से चलाते रहेंगे और साथ ही में जो पानी हमने गर्म करने के लिए रखा था वो गर्म पानी भी इसमें ऐड करते जाएंगे। सारा पानी ऐड कर दे, उसके बाद इस तरह से इसे चलाते जाए। थोड़ी ही देर में पानी सूजी के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। अब हम इसमें तीन चम्मच जितना मिल्क पाउडर डालेंगे। कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते और सिर्फ पानी से यह हलवा बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं। मिल्क पाउडर भी इसमें मिक्स हो जाए, उसके बाद हम इसे ढककर दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट के बाद हलवे को हमें एक बार चला लेना है। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच केसर वाला दूध इसमें ऐड करेंगे। अगर आप केसर ऐड नहीं करना चाहते तो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो केसर वाला दूध भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो जनरली जितना सूजी होता है उतनी ही चीनी ऐड की जाती है, लेकिन यहाँ पर मैंने एक कप में दो से तीन चम्मच जितनी कम चीनी ऐड की है। तो मीठा आप अपने घर के टेस्ट अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी को भी हमें मीडियम आंच पर इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो चीनी मिक्स हो जाए उसके बाद फिर से इसे ढक दे और धीमी आंच पर दो मिनट के लिए पका ले।
एक से दो मिनट के बाद जब आप देखोगे तो इसके किनारों पर इस तरह से आपको घी दिखेगा। तो हलवे को पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब जो ड्राई फ्रूट हमने घी के साथ भून के रखा है वो इसमें ऐड करेंगे। अगर आप इसे घी के साथ ऐड नहीं करना चाहते या फिर कम घी में ये हलवा बनाना चाहते हैं तो सिर्फ ड्राई फ्रूट ऐड करें। यहाँ पर मैंने घी के साथ ही ड्राई फ्रूट को ऐड कर दिया है। अब ड्राई फ्रूट को भी हलवे के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आखिर में इसमें थोड़ा इलायची जायफल का पाउडर ऐड करेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो अब ये हमारा एकदम रसीला सूजी का हलवा बनकर रेडी हो गया है। अभी जो मेजरमेंट लिया उससे आप चार से पांच लोगों को सर्व कर सको उतना हलवा बनकर रेडी होता है। तो आप भी इस तरह से ये रसीला सूजी का हलवा बनाकर जरूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।